नमस्कार विदेरती मितरानू, ग्लोबल आउनलाइन युनिवसेटी मजे तुम्चो स्वागता है, माजन आवा है निहाल सुर्याउंशी, I am your educator, तर मितरानू अपलेला जसके माहिती आहे, पीपल, डेवलेप्मेंट अइन इन्वारमेंट जो 9th युनिट आहे अपला पेपर करता होते होते हैं, तर त्या मधिल फर्स्ट चैटार है, या ठेक निवागुशाटा, इंस्टिटिशन्स आफ हायर लर्णिंग एजुकेशन इन्चेंट इंचेंट पिरेड जाहे प्राचिन भारत, त्या काड़ा मधिल जे इंस्टिटिशन्स होते हैं, कर्शा साथ हायर यानि एजुकेशन साथी त्यावरील क्वेशन स्विचार लेजा था अबला फर्स चैप्टर आहे तर त्याचे एक्सपेक्टेड एमसी की उज अपेक्षित प्रश्न जाहे त्या आपन आच्छा लेक्चर मदे डिस्कॉस करना रहा हुआ है लेक्चर सुरू करने आदे में तुमाला सांगुच चितो की ग्लोबल ऑनलाइन उनिवेसेटी है तुमचे साथी फॉल सिलाबस कोर्स यह उना ले रा है या फॉल सिलाबस कोर्स मदे तुमाला प्रिविए सेर क्वेशन टेस्ट में रहे दोनाचार अक्रा पसुन दोनाचर बीस परियनत जेकि टेस्ट आनि जवह तुमी ही सबमिशन कराल मंचे यह टेस्ट सबमिशन कराल ते महां तुमाला या फूल कम्पलीट सुलूशन जी आ है तो तुमाला में रहे स्क्या भेतरिक आमी तुमाला 40 टेस्ट सुद्धा प्रवइड करता होत ते ही कंपलीट सिलाबस वरतिया है अनि या टेस्क मदे सुद्धा जेमा तुमी सबमिशन करा टेस्ट सथ अनि तुम मला complete solution या वितरिकता हमे तुम मला full syllabus notes प्रॉवाइड करता हो English आनि Marathi या दोणी language मदे राइट मजे जेने करून तुमसा concept जुआ है तो clear हो जाना रहे त्यानांतर आमी तुम्हाला यह कोर्स मदे फूल सिलाबस वीडियो लेक्चर सुधा प्रोवाइड करता हो जने करें तुम्चा वेडे नुसार तुम्चा गन्विनेंट टाइम नुसार तुम्ही कदी ही स्टड़ी करू शकता कीचा तरहा पूर्न फास लीटि तुम्ही कोर्स मधाला रहे जैने करें तुम्हार सह घचा प्रिपरेशन आंए लुiz 007 करें तुम्हा जार स्चोड़ी शुरु करता सरय तो मिटा में तुम्हाला गैनिटी देख की तुम्हार सा're ची एग्जामिनेशन चा जो गोल आहे जो एच्विमेंट आहे ती फर्स अटेम मदे क्लियर होना रहे है ज़र हे कोर्स तुम्हाला जॉइन करें चासेल तो तुम्ही ग्लोबल ऑनलाइन युनिवसिटेशा अप्लिकेशन डाउनलोड करू शकता जेकी प्ले स्टोर वरती आवेले बला है किमा या नम्बर वरती कॉंटेट करूं सुद्धा तुम्ही हा कोर्स जॉइन करू शकता ओकी तर सुरू गोरे आच्छा लेक्चर ला विच ओफ दो फॉलोइंग उनिवसिटेश आर किमा इस नॉट अमोंग्स दो फर्स त्री दाट वेर इस्टाबलिश्ट दूरिंग 1857 मजे 1857 चा काडा मदे जी युनिवसिटेश इस्टाबलिश जाले होते राइट तर या मद आशी कुटली उनिवसिटी आए है जे कि 1857 चा किरेड मादे इस्टाबलिश जाले होते ओके ए कलकता बी बॉम्बे सी डेली की दी मदराश असा राइट आंसरा है सी representatives manifest १ जाले लिन उती तैसा आर्थ कलकात्ता बॉंबे अनी मद्रास या तीन युणिशिटी जाहे ते 1857 मदे इस्टैबलिज जाले ले होते हैं या ठीकरने आपन बहुत शक्तों की युणिशिटी अफ कलकात्ता बॉंबे नाव मुंबई मंजे आधा ते ला मुंबई मनता इन जुले 1857 मद्रास मंजे तैला ते चैनना इंदा ते कदी जाले सप्टेबर 1117 मंजे कलकात्ता युणिशिटी यानि बॉंबे युणिशिटी बॉंबे युणिशिटी तो युणिशिटी युणिशिटी सुद्दा 1857 मंजे स्टैबलीश जाले था ते चैनना इंदा इने युणिशिटी त्याला अपन बहु शक्ता कि जरा आपलाले यहामते काही क्वेश्चन वीचा ले जातिल कि कलकता आनी बॉंबे जुले राइट त्या सोबत अजर्ब मद्रास्वरील कोश्चन अलातर सब्टेमबर 1857 अनि अलाबाद अनि अनि अलाबाद युनि सिटी जरी अलातर सुधा 1858 जरी ओके बिफोर दिस अ कपल अव कॉलेजेश वेर सेट अप दूरिं ब्रिटेश रूल तो मेट इंजिनिरिंग अड्मिनिस्ट्रेटिव और मेडिकल नीड्स अव ब्रिटिश रूलर्स मंझे ब्रिटिश का अवडेका ही कॉलेजेश इस्टैबलिश के लेगे लोती कश्य साथी जी ब्रिटिश लोका है त्यां चा एंजिनिरिंग अड्मिनिस्ट्रेशन और मेडिकल चे एजुकेशन चा नीड्स अटी गरजान साथी ते ब्रिटिश लोकानी कॉलेजेश इस्टैबलिश के लेगे लोते बट इस कॉलेजेश वेर अफिलेटेड टू ब्रिटिश यूनिवस लिशिटिश जञांए ते ब्रिटिश यूनिवसिटी में आफिलेटेड होते घरेश्टेड जा हले होते वाइल्छ दिल्ली यूनिवसिटी वास फांड़ेड इन 1922 डिली यूनिवसिटी ज आहे थे एकुनिश बाविस साली स्टैब्री शाली थालि तैंट Act of Central Legislation Assembly मंजे जी बॉंबे युनिविशिटी मदरास युनिविशिटी आनी अलाबाद युनिविशिटी जाहे कि मां कलकता युनिविशिटी सुधा या सर्व जाहे थे बृटिश युनिविशिटी मदे अफिलेटेड आहे परन्तु देल्ली युनिविशिटी जाहे ती कश्या मते अफिलेटेड है Act of Central Legislation Assembly यांचे द्वारे सुधा यांचे द्वारे सी फांट जाली हुती कौंती युनिविशिटी दिल्ली युनिविशिटी तास वार राइट आंसर वोस दिल्ली युनिविशिटी which is not included in establishment of 1857 period बढ़िया पुदिल प्रशना कड़े बढ़िया पुदिल प्रशना कड़े The report of which following education commission carries the subtitle education for national development education for national development मन जे राष्ट्रिय विकास साथी सिक्षन हे जे slogan आहे कि वाँ हे जे title आहे हे कुटल्या education commission सा title आहे A. राधा कृष्णन कमिशन B. मुदलियार कमिशन C. कलकता युनिविशिटी एजुकेशन कमिशन D. कोठारी कमिशन तर यासे right answer आहे D. कोठारी कमिशन मन जे education for national development राष्ट्रिय विकास साथी सिक्षन मन जे जे education provide के लए जातके कश्य साथी आहे तर राष्टा चे विकास साथी राष्टा चे विकास सामधे जे का ही पहलो असेल जे का ही फैक्टर सासेल तर यासे education देना मन जे education for national development तर हे से स्लोगन आहे टाइटल हे कोठारी कमिशन आहे तर कोठारी कमिशन तर या ठीकाने बहुँ शकता की प्रत्यक कमिशन चु जाहे ती information आथ देоля लिया हे पहला हे दं मुद्ली यार कमिशन सेकंडरी एजुकेशन कमिशन आहे हा इन 1952 मुद्ली यार कमिशन फॉज आपोइंटेड फॉर्म ऑफ सेकंडरी केशन सेकंडरी एजुकेशन जाहे अपला इंडिया मदे तैला रिफॉर्म करने सथी तैचा मदे अपडेट्स अन्या सथी ही मुदलियार कमिशन 1952 मदे ही केली होती है अपोइंट के लिए केली होती है डॉक्टर A. Lakshman Swamy मुदलियार, Vice Chancellor of Madras University was the chairman of this commission. The commission submitted its report in 1953. जिस स्लोगन है Education for National Development है 1953 मदे रिपोट के ले लोता है अनि या university चा किमा या commission चा चेर्मन कोन होता था Dr. A. Lakshman Swamy मुदलियार जर क्वेशन विचारला जाओ शक्तो विचारला गेला examination मदे है की कि या से प्रेमन मुदलियार क्र्शनी सर्फारला जर्वार जर्वॉक्टर क्र्चा चेर्मन विचारला करें आपी तर्याखता करें है तर्या खनी काने अंसर है Dr. A. Lakshman Swamy ुदलियार vice chancellor of Madras University vast chairman of this commission okay there is Ya आहे राधा कृष्णन कमिशन 1948-1949 उनिए सिटी एडुकेशन कमिशन तयाला सम अठला जाता दो जो अठला की वीचाफवतब दो फौल किशन फोक्usses mainly on higher education seeking on the commission was appointed under the chairmanship of dr. Sarvpalli Radhakrishnan commission was appointed to report on Amazon University Education and suggest to improvements to suit the present and future requirements of the country. मन्जे country मदे देशा मदे का ही future requirements अस्तिल की मा currently जे requirements अस्तिल ते fulfill करने सथी कशा मदे Indian University Education मदे या सथी ये commission ही जी commission आहे रादा किशन commission ही ला appointment के लगे ला हुता. पुड़े आहे कलकता University Commission. कलकता University Commission in September 1917 117 मदे the government of India had appointed special committee presided over the Michael Sadler. Michael Sadler चा presidency under ही कलकता University सप्टेबर 117 मदे government of India चा द्वारे appointment के ले ले होती. ओके दो अबजेक्ट आफ कलकता University क्याती कने पहुशक्ता दो अबजेक्ट आफ युनिशेटी कमिशन कलकता युनिशेटी कमिशन better known as Sadler Commission. त्याला Sadler Commission असा सुधा मतला जाता. यावर थीजर क्वेशन विचारला कि विच आफ दो फॉलिंशेटी कमिशन अलसो known as Sadler Commission. तर त्यासा आंसर काया सना रहे future requirements अस्तिल किवा युनिशेटी एजुकेशन मदे का है requirements अस्तिल that's a fulfillment साथी ही university appoint के लिए जिली होती. पुधिल प्रश्ना अस्ट ध्याई वोज रिटन बाई अस्ट ध्याई हे जी बुक आहे त्याई लिली लिया है तर याठेकाने में दिलेल आहे information याठेकाने बहुँ शक्ता name of writer आहे तर अबॉट धर राइटर राइटर बदल information आहे और नोन फॉर मंजे कशा साथी ओड़कला साथा पहला है चानक्य तीन्षे पन्नास ते दोन्षे पंचातर BCE before Christ चानक्य जाहे अल्सो फेमस आज कउटिल्या कि वा विष्णु गुपता मंजे चानक्य जाहे राइटर तेना कउटिल्या आनी विष्व गुपता या नावने सुध्धा उड़कला जाता ते प्राइम मिनिस्टर होते कोना चा अंडर मदे की चंदर गुपता मोरिया जाहे राजा तेन्षे रेन होता रेन मंजे राज्यकाड तेन्षे राज्यकाड मदे ते प्राइम मिनिस्टर होते कोन तर चानक्य वेदिक स्कोलार आज तक्सिला तक्शिला जी आहे ते वेधिक स्कॉलर होते हैं अर्थ सत्र The Science of Materian Gain जी भूका है ये तेने लिली लिया है त्यानतरह है जीवा का जीवा का, Personal Physician of Buddha गौतम बुद्ध जी होते तेन चे Personal Physician होते थे कोन जीवा का? Known as Yi Wang और Medicine King त्यानना यी वांकि मां मेडिसिन केंग जानावने सुधा उड़कला जाएचा इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन ही बुक तैनी लिल ले है त्यान तर आहे कटियाना कटियाना संस्क्रिद ग्रामरियन, माथमेटिशन और वेदिक प्रिस्ट कटियाना जे आहे ते संस्क्रिद ग्रामरियन सुधा होते ते ग्रामर शिकवाई चे संस्क्रिद मदला माथमेटिशन सुधा होते, गनित तद्न और वेदिक प्रिस्ट सुधा होते चैना तर तर त्यानना, डिसिपल आफ गोतम भुधा चया ना आवने सुद्धा उलकला जाएचा तर त्यानना कौन्ता गोश्टी साटी उलकला जाता वर्तिक कारा, व्यकराना, सुलब सुत्राज या तीन गोश्टी जर एकजामेनेशन मती विचार लिया कि हे कोनी, which of the following, कि वा वर्तिक कारा, book, was written by, कि वा व्यकरान, book, was written by, कि वा सुलब सुत्राज is written by, तत्या चा राइट आंसर का आसनारे कटे आना, त्यान अंतरा है पानी ने जेके अपला राइट आंसर होता, संस्क्रिट फिलोलोजिस्ट आहे, ग्रामरी आहे, फादर आफ लिंग्विस्टिक्स मजे प्रत्य वेगवगड़ा भाषन चाते त्याना फादर मतला जाता, first, descriptive linguistic, जे descriptive भाषा तद्या है, त्याना त्याना वह ने सुद्धा उडखला जाता, त्यानी काय के लेला है, अस्ट ध्याई, ये book लेलेला है, ये कि अपलाया question मती होता, तर I hope क कि ही information खुब चांग लिया है तुम्हें साइटी को फेलफुल आ है तुम्हें स्क्रिंशॉट कार्ण गी हूँ शकता कि मा तुम्हें नोट बुक मदे तुम्हें नोट करू शकता राइट जेने कुरूं तुम्हें एक्जामनेशन मदे सुद्धा हेल्फ हुई लान तुम्हे प्रिपरेशन मदे सुद्धा चांगली हेल्फ हुई ओके बढ़े अपड़ेल प्रश्ना कडे दे एंशेंट इंडियन उनिवसिटी नोन अज चीफ सेंटर फॉर अडवांस्ट और स्पेशिलाइजड स्टेडिज इन न्याया और लॉजिक वाज़े न्याया और लॉजिक या दोन सब्जेक्ट मदे सग्याद इस्पेशिलाइज निधियन ऊचेंटव सेंटर फॉर अडवांस्ट इनचेंट ऐन आरूसिटी ऐन त्या कंड़ा मदे न्याय और लॉजिक या दोन विशाया मदेस्ट पेशिलाइज तेडिज देनारी उनिवसिति उनिवसिटी मिथिला युनिविशिटी जया है त्या युनिविशिटी मदे दोन सब्जेक्ट है सगया स्पेशलाइट सब्जेक्ट होते कुटला है पहला है न्याया आने दुसरा है कुटला लॉजिक तरहे दोन सब्जेक्ट जया है ते सरवात इंपरणट होते कुटला युनिविशिट याठी काने आपन प्रत्रिक उनियुशिटी चे इंफरमिशन भोगया पहले है नादिया उनियुशिटी आल्सो नोन अज नवद्वीप नवद्वीप या नावने सुद्धा उडखला जाता कोनला नादिया उनियुशिटी ला इस लोकेट अट जंक्शन अफ गंगा और जा नादिया उनियुशिटी जाए तैला इस्टैबलिश के लगेला होता सब्जेक्ट लाइक लॉजिक, पॉलिटिक्स, लॉज टैठीका नी शिकोले जाये छे ओके इन 15th century school of logic was set up by Indian philosopher and logician Raghunatha Shiromani at नादिया उनियुशिटी मन्जे यानि नादिया उनियुशिटी मन्जे काय केल होता तर लॉजिक, स्कूल अफ लॉजिक जाहे ते इस्टैबलिश के लगेला होता तैया नतरह है जगद्दाला उनियुशिटी इट वस सेटप बाई पाला किंग रंपाला पाला डाइनस्टी जे आहे त्या मदिल किंग होता रंपाला राइट तकिंग ने ही उनियुशिटी सेटप के लिए होती कदी के लिए होती 11th century इन नौर्थ बेंगाल आतती बांगलादेश मर्या है राइट वेरियस सब्जेक्ट इंकुडिंग संस्कृत त्यामदी शिकुला जैसा है बिन तॉट इन इस उनियुशिटी वन दो इन आत्रा जैसा है नोगिस अंस्कृत इस पंपालद बुद्धि श्कॉलर इन इस उनियुशिटी रहे चान अंतरा है मिधिला इन इस उनियुशिटी इस प्राजा जैनक जा है तैन्चा काड़ा बसुन ही इस आतला जाता दा दा फादर अव सिता इस पादर अजू सित रिषी जानी काही जे लर्नस आहे तै आप इस उनियुशिटी चा कॉन्फरेंस मदे पार्टिसिपेट काले चे या मदे कुटले कुटले सब्जेक्स शिकोले जाय चे लिट्रेचर है फाइन आट साहे सायन साहे तैस्क्रिप्चर्स इंक्लूड वेदास न्या शास्त्र इस सर्व सब्जेक्स जाहे ते या उनियुशिटी मदे शिकोले जाय चे 12 सेंचुरिय मदे अ स्कूल ऑफ न्यू लॉजिक न्याया नव्य न्याया वस फाउंड बाइ इंडियन मैथमेटिशियन और फिलोसोफर गनेश उपध्याया इन दिस उनियुशिटी तर या अवरती ज कि 12 सेंचुरिय मदे नव्य न्याया है कोनी फाउंड के लोता तर गनेश उपध्याया तो यानि है इस्टैब्लिश के लिए होता लेटर न्याया जुरिस्प्रूडंस एंड तरक शास्त्रा लॉजिक वे टू फेमस सब्जेक्स इन दी उनियुशिटी मंजे न्याया राइ कि लॉजिक पर कुटला युक शास्चे अदर्थिया अंतर मितिला युचेटी ए ट्यानंतर है वल्ला भी युचेटी हे कोनी सेटाप केला होता तर मित्रा का डायूसिटी मेट्रा का डायूसिट इस्टाबिश्ट चैलेडीश केला फ seriously टू थाउजन येर्स ओल्डोन हजार वर्षब जुनी आहे ही युनियोसिटी और इट वस फ्लरिच्ट अंटिल थे 12th सेंचुरी सेवरल सब्जेक्स लाइक मंझे कुटले सब्जेक्स शिक्वाई चे त्या मदे एकॉनोमिक्स आहे लौ सब्जेक्स आहे आहे पॉलिटिक्स आहे मेडिकल सायंस आहे बुक कीपिंग चे अगाउंटंसी शिक्वाई चे तया लिटरेचर है व्याकरन शिक्वाई चे हिन यानः बुद्धिजम वेर तॉर्ट इन दिस युनियोसिटी त्रिया उनिविषिटी दे खुब सारी कोंद्धिजों चे चे सी यह वल्ला भी university जा है ते आला अपन थोड़के इंटरनाशनल university आसा बोलू शक्तो जा ठीका नी वेगवेगड़ा देशा तुन जे students आहे ते शिकाय लगे जा राइच राइच इग्जामिनेशन मदे प्रश्न विचारला विच आःफ्दी वास रिनरवन्ड फोर रिलेजियस तोलरंस और मेंटल फीरिडम तरह रहे जा राइच आटरन्सर का आस नारे वल्ला भी university पुदिल प्रश्न, which of the following modes of admission was prevalent नालन्दा उनिएसिटी इंचेंट तर नालन्दा उनिएसिटी जी आहे त्या मदे एड्मिशन गेना साथी कुटली प्रोसेस अचे कि मा स्टुडेंट ला कुटली प्रोसेस द्वारे सफल होया लागाई सा कशा साथी नालन्दा उनिएसिटी मदे एड्मिशन गेना साथी A. इंटरेंस एग्जामिनेशन, B. इंटर्विव, C. गुड़ अकाडेमिक क्रेदेंशियल्स, D. पी डिसकुशन, मनझे त्याला इंटरेंस एग्जाम देया लागे ची का त्याला इंटर्विव देया लागे सा कि ते चांगले शेक्षनिक प Nalanda university घाला अपनी याथिक ने भूग शुक्तो की इत्म लाज़ बुद्धिस मॉनेश्त्री लोकेटिदीन नालंदा बिहार नालन्दा बिहार याठीका न ही युटिसी श्थी तैता है जहामधे बुद्धिश मॉनिस्ट्रिया है लार्ज प्रमानङ도 मोट्यप क्रमानच, इस वन अ ऑप डुल्ड़ेस्ट लर्नी इंस्थूूशेन hega जुनी इंस्किटिऊशना है लर्नीची इंडिया मदे इट्स ओरीजिन देट बाक तो द फिफ और शिक्ट सेंचुरी ज मंजे फिप्ट अनी शिक्ट सेंचुरी मदे ही उनिसेटी इस्टैबलिश के लीए लिए लिए ति अडिया वेल सुद्धा ही चालाय चालाय चानी जु शत्या जाहने टाटिकानी Ah Sabola जातकी यESSर मंदे गी चालाय तर्ग मंजे काया की काै मुरव्र गुष्ट जफ्ट तर थि शिकोले जाता राइट त्या गुष्टि जाहने चालाय टो। भीने केले साथ कि गौतम बुद्दा स्वता त्या नालन यूनिशतिए वाले चिक सर्व सब्जेक्ट तर्थिकानी शिकोले जाए चे इंफुडिंग था साइंस अफ मेडिसीन वेर टॉट आज वेल आज द उपनिशाथ और वेदाज या सर्व गुष्टी जाहे त्या नालंदा युनिशिटी मद यासाए चे मंजे या युनिशिटी ला सुद्धा अपन इंटरनाशनल युनिशिटी अस संबोधु शक्तो चाठीकानी की वेगवया देशा तून स्टुडेंट से चाइना सो कोरिया जापान टीबेट मंगुलिया तर्की श्रीलंका साउथ इस्टेशिया राइट या सर्व देशा मद उन कारन का है ती कुटले घुष्टी चानना अट्रैक कर रहे चे तर्की नालंदा युनिशिटी मजे टीचर साहे श्कॉलर साहे तैंचर जे नौलेज अहे त्या मुले हे स्टुडेंट्स अट्रैक्ट होन या ठीकानी शिकाय लेया चे ओके सो इट अल अबाओ नालंदा यु तर आपन लास्ट क्वेश्चन मदे बगितलो तकी नालंदा युनिशिटी जी आहे ती गुपता डाइनस्टी मदे इस्टैबलिच गे लिए ती परन्तु या ठीकानी का विचाले राजा चाना विचाले बिंदु सारा हे दसरता हे चंदर गुपता हे कि कुमार गुपता ह आप लला यह वड़ा मायते की गुपता पिरेड मदे इस्टैबलिच जाले लिए ती तर कुटला गुपता हे तदी कुमार गुपता ओके कुमार गुपता चा पिरेड मदे कि वा रेन मदे ही युनिशिटी इस्टैबलिच जाले लिए उती पुधिल प्रश्ण दे चाइन नालंदा उनिएयुशिटि टॉरिं शैन्स नालंदा उनिएयुशिटि दूरिं टॉरिं ज्यी चाहिने स्कॉलर राय थिलिए आपि छाहिन रहे सेवंगी उ हुटि겠री हुट。 okay ओक्यूंजंग राईक विंग चैनि जिप्त सेन नालंद उन्युंज स्थ के लहें ओंजंग जिप्तों रावल सेन बुद्धिस मॉंग शुद्धा माटला जाता ये सेथेंगे सेंचुरी मदे इंडिया मदे त्रावल के लो होता है, जले हर्शाअपनाष्या दाइनस्टी धिया पिरेड मदे विजिद लो भी होती रहाइट अनि काय केली जमा विजिद जले होती नालंद पुदिल प्रश्न, the first known residential international university of the world is, मंझे जगा मदे सरवात पहली residential international university कुटलिया है, मंझे न्यात असलेली किमा ओड़क असलेली निवासी अंतरास्ट्रे विद्यापिट कुटला है जगा मदे, A. Magad University, B. Nalanda University, C. Vikram Shila University, D. Taksha Shila University, एक तुम्हें तुम्मा लगोस्त साँकतो की, Taksha Shila औनि Taksha Shila, या दोन वेगववेगग अगा इनिव सिटे है तो के तर या कॉश्चन चा अंसर है नालन अनूश्ला नालन अनन उनिशिटी जा है ती शर्वात जुनी अनिव सिटे है विच इस नोन आज फर्स्ट रस्सेश International University of the World, okay, Pudhil प्रशन, the medium of instruction in the Vedic system of education has been, जी Vedic system होता, त्या system मदे, जी education दिले जाए सा, त्यासा instruction दिले जाए सा, त्यासा medium का होता, medium मजे जी भाशा कुटली होती, A. Sanskrit, B. Pali, C. Hindi, D. Urdu, तर त्या मदे Sanskrit language जाए, Sanskrit medium जाए, त्या education मदे युज के लजाए जाए जाए, उडिल प्रशन हो, In ancient India, the eligibility criterion in this respect of age for student seeking admission to the Taksila University was set at, मंजे Taksila University जाए त्या मदे admission कहना साथी कमित कमी वाई किती आसायला पाए जा students, A. 22 years, B. 20 years, C. 18 years, D. 16 years, the right answer is 16 years, मंजे 16 वर्शे जाए, मुलाला कि मा बुलिला पूर्ण जाए, तर तो eligible है कुटे एडिमिशन कहला तक्षिला University मदे, Okay, so I have done with today's lecture, I hope कि तुम्हाला concept पूर्ण क्लियर जाए जाए, ancient Indian मदे जे institutions आए, higher education आए, study साथी, त्या मदिल questions आए, अपन डिसकस के लिए ले आए, तर त्या मदिल concept जो आए, तो मी तुम्हाला clear केला आए, आसी मी आशा करतो, आनि जर concept जाए जाए जालेला न सेल, तर तुम्हाला पूर्ण बॉक्स मदे, माला कुटला ही आठ वस्ता, lecture आसना रहे, तर रुष्ट काई, आठ वस्ता तुम्ही रेडी रहा, तुम्हालेक्चर तुम्हाले साथी, रेडी आसेल, आनि तुम्ही स्टड़ी कोना करू शक्ता, अके, तो थैंक यू फॉर टूदे सेशन, और हैवा गुद डें झाल झाल